शराब का घोटाला क्या है शराब का लिकर स्कैम क्या है लिकर स्कैम सीधे सीधे अब यह स्टैबलिश हो गया है कि कम से कम सौ करोड की रिश्वत ली गई है जो प्राइवेट होलसेल डीलर्स हैं उनको 12% कमिशन 5% से बढ़ा करके 12% कमिशन ये करी गई और उसके अंदर शर्त ये रखी गई कि 6% किक बैक आम आदमी पार्टी और केजरिवाल को दिया जाएगा और मनी ट्रेल भी एस्टैब्रिश हो गया है कि वो पैसा 100 करोर रुपे गोवा के एलेक्शन के अंदर आप पार्टी ने इस्तिमाल किया और कॉंग्रेस के खिलाफ में किया क्योंकि जो वोट वहाँ पर उनको मिले वो कॉंग्रेस के खिलाफ में मिले तो केजरिवाल ने कॉंग्रेस को हराने के लिए कॉंग्रेस को नुक्सान पहुचाने के लिए केजरिवाल ने 100 करोड का स्कैम किया है और इनको कोई नेतिक अधिकार केजरिवाल और इनके मंत्रियों को जिन जिनका नाम इसमें है चाहे वो मनीश सिसो दिया चाहे सतेंदर जैन को इनको कोई नहतिक अधिकार नहीं है कि अपनी कुर्सी पे एक सेकंड भी और रह जाएं चे परसेंट बाराँ परसेंट में से किक बैक दिया गया यह एस्टैबलिश हो गया कि अडविटिस्मेंट्स जो दिये गए वहाँ पे गोवा में वो एस्टैबलिश में वो एडविटिस्मेंट्स के पैसे इसी किक बैक से दिया गया है यह एडी के चार्च शीट में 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 यह इस्टैबलिश हो गया है कि 70 लाख रोपे इनके Stage को इसी पैसे में से धिये 2022 जन लोगों सर्वे किया गया वह मनी ट्रियल established हो गई है जब इसके अंदर प्रूफ आ गया है जब मदी ट्रेल established हो गई और पीमले के कोट ने थर्जडे को संग्यान ले करके चार्ट शीट को फाइल करने के लिए एडी को कह दिया है तो उसके बाद में क्या नैतिक अधिकार केजरिवाल को है कि वो एक सेकेंड भी अपनी पोस्ट पे रह जाएं ताज को अंग्वेस पार्टी इन से पूछना चाहती है